Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, मंद बुद्धि बालक, जी हाँ दोस्तों, ऐसे बच्चे जिनकी बुद्धि औसत यानी औसत बुद्धि एवरेज जो उनका इंटेलिजेंट क्वोशेंट है उससे नीचे होता है, उससे बिलो होता है, ऐसे बच्चों को मेंटली रिटार्डेड चाइल्ड के नाम से जाना जाता है। 90 से 110 के बीच में जो बुद्धि लब्धि होती है, इंटेलिजेंट क्वोशेंट होता है दोस्तों, वो सामान्य बच्चे कहलाते हैं, यानी एवरेज माइंड सेट का बच्चा होता है। और बुद्धि लब्धि का संबंध व्यक्ति के व्यवहार प्रतिमान से भी होता है, क्योंकि प्रायः ये देखा गया है कि औसत से कम बुद्धि लब्धि अगर होती है तो समाज की मुख्य धारा में बच्चा समायोजन में खुद को अक्षम पाता है। ऐसे बच्चे जिनकी औसत बुद्धि लब्धि 90 से नीचे होती है, 70 और 90 के बीच में होती है, ऐसे बच्चे मेंटली रिटार्डेड बच्चे कहलाते हैं। ऐसे बच्चों को विशेष शिक्षा की ज़रूरत होती है, क्योंकि सामान्य बच्चों का जो विद्यालय है, सामान्य बच्चों को जो शिक्षा प्रदा-, प्रदान की जाती है वो उनकी मूलभूत जो सामान्य आवश्यकताएं हैं उनको दृष्टिगत रखते हुए दी जाती है। लेकिन जो मेंटली रिटार्डेड बच्चे होते हैं उन्हें विशेष आवश्यकता की ज़रूरत होती है। अब जब विशेष आवश्यकता की ज़रूरत होती है, सामान्य आवश्यकता से हट के उनकी आवश्यकता होती है, तो सीधी सी बात है कि उनकी शिक्षा दीक्षा जो होगी वो विशेष होगी। उनकी जो स्पेशल नीड्स हैं उसको दृष्टिगत रखते हुए शिक्षा की व्यवस्था होगी। ऐसे बच्चे सामान्य बच्चों को जो शिक्षा की व्यवस्था है, जो गणित है, जो अंग्रेजी है, जो सोशल साइंस है, जो बायोलॉजी है, या जो भी शिक्षा दीक्षा दी जाती है, वहाँ जो कठिनता का स्तर है वो कठिनता का स्तर इन बच्चों के साथ आप नहीं रख पाएंगे। तो आज इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर मंद बुद्धि बालक कौन है और इनका गाइडेंस, इनकी शिक्षा दीक्षा कैसे हो ताकि इनकी ज़िंदगी के साथ न्याय हो सके। बिना देर किए बहुत ही शॉर्ट में इस वीडियो को दोस्तों फिनिश करेंगे।
मंदबुद्धि बालकों के निर्देशन की विधि। जी हाँ दोस्तों, मंदबुद्धि बालक हैं तो इनको गाइडेंस की ज़रूरत है, क्योंकि सीधी सी बात है, सामान्य बच्चों के साथ, सामान्य विद्यालय के साथ, सामान्य शिक्षकों के साथ भी इन्हें समायोजन करने में दिक्कत आएगी। पहले तो आप ये जान लें कि मंदबुद्धि बालक कौन है। समस्या बालकों की दूसरी किस्म है। अब यहाँ पे ऐसे बच्चों को प्रॉब्लमेटिक स्टूडेंट या प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड भी कहा जाता है, क्योंकि ज़िंदगी का जो ढर्रा है, ज़िंदगी का जो तरीका है, वो एक सामान्य बालकों के हिसाब से ही है। जो जीवन शैली है, जो समाज की मुख्य धारा में जो शिक्षा प्रदान की जा रही है, वो सामान्य बालकों के दृष्टिगत है। तो ऐसे बच्चों के लिए जो व्यवस्था है वो समस्यात्मक हो सकती है। इसीलिए ऐसे बच्चे दोस्तों समस्यात्मक नहीं हैं, व्यवस्था समस्यात्मक है। बच्चे तो जिस रूप में हैं, man is good by nature Rousseau ने कहा था, बच्चे जिस रूप में हैं, जितनी क्षमता लेके आए हैं वो ईश्वर प्रदत्त है, उन, उनमें, उसमें किसी भी प्रकार की गलती नहीं है। जो क्वालिटीज़ बच्चे पजेस करते हैं उसके अनुरूप सिस्टम होना चाहिए। तो सिस्टम दोषपूर्ण है, फॉल्टी है, तो यहाँ पे सिस्टम के फॉल्टी होने से, सिस्टम में प्रॉब्लम होने की वजह से ऐसे बच्चों को समस्या आती है और ये कहा जाता है कि समस्यात्मक बच्चे होते हैं। जिन बालकों की बुद्धि औसत से कम होती है वे मंदबुद्धि बालक कहलाते हैं। विशेष रूप से इस वर्ग में वे बालक आते हैं जिनकी बुद्धि लब्धि 70 से 85 अथवा 70 से 90 के बीच में होती है। बुद्धि की मंदता के आधार पर बालकों के और भी वर्ग आप कर सकते हैं जिनमें बुद्धि लब्धि 70 से भी कम होती है। उनके कई नाम हैं, मूढ़, मूर्ख, जड़ आदि। इस प्रकार के बालकों की भी पहचान प्रारंभिक कक्षाओं में हो जानी चाहिए। कक्षा कार्य में पीछे रहने वाले सभी बालकों की बुद्धि परीक्षा ली जानी चाहिए और उनमें जो मंदबुद्धि होंगे वे अपने आप प्रकट हो जाएंगे। मंदबुद्धि बालकों के निर्देशन संबंधी सुझाव दोस्तों इस प्रकार से हैं। उन्हें कक्षा के सामान्य बालकों से अलग कर देना चाहिए और उनके लिए विशिष्ट कक्षाओं और आवासीय विद्यालयों का प्रबंध करना चाहिए। सीधी सी बात है कि जो सामान्य विद्यालय है वो सामान्य बच्चों के निमित्त हैं, तो ऐसे बच्चों को आप क्या करेंगे, इनकी कक्षाएं अलग हों, इनकी कक्षाएं जो होंगी वो विशिष्ट कक्षाएं कहलाएंगी और आवासीय कक्षाएं रेजिडेंशियल इनके लिए स्कूल होना चाहिए। इनकी शिक्षण जो विधि हो वो सरलतम विधि हो, एकदम सरल चीज़ें इन्हें बताई जाएं। इनके शिक्षण में वैयक्तिक संपर्क को विशेष महत्व दिया जाए। जो पर्सनल टच है, टीचर का प्यार टीचर का विशेष देखभाल, ये ज़रूरत है ऐसे बच्चों के लिए। इनके शिक्षण में मूर्त वस्तुओं का अधिक से अधिक प्रयोग किया जाना चाहिए, क्योंकि अमूर्त वस्तुओं और विचारों को वे नहीं समझ पाते हैं। जो कॉन्क्रीट चीज़ें हैं, जो प्रत्यक्ष दिखती हैं, अगर आप पेन पढ़ा रहे हैं, कलम पढ़ा रहे हैं, तो कलम दिखनी चाहिए। ऐसी कॉन्क्रीट चीज़ें इनके जो पठन पाठन है दोस्तों उसमें शामिल की जानी चाहिए। वैचारिक बातें, इमेजिनेटिव बातें या थॉटफुल बातें, ऐसी बातें जिसमें कि वैचारिक बातों का शुमार हो, सैद्धांतिक बातें हों, ऐसे बच्चों के साथ ज़्यादा ऐसी शिक्षण विधि का प्रयोग ना करें। जो भी मूर्त रूप में हो, जो कि ऑब्जर्वेबल हो, जो कि दिख रहा हो, जिसे बच्चे देख सकें, उन्हें देख करके उन्हें समझ सकें, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल दोस्तों होना चाहिए। इनके पश्चात पाठ्यक्रम में क्रियात्मक विषयों की प्रधानता होनी चाहिए, जैसे क्राफ्ट, कताई बुनाई, काष्ठ कला, चर्म शिल्प, बागवानी, सिलाई इत्यादि, और इन्हीं के माध्यम से इस प्रकार के बालकों के लिए व्यावसायिक प्रशिक्षण का प्रबंध होना चाहिए। कुल मिलाकर के दोस्तों ऐसे बच्चों के लिए न्याय तभी होगा जब इनकी शिक्षा का जो प्रारूप हो वो स्किल बेस्ड हो, वोकेशनल हो, यूटिलिटेरियन हो, उपयोगी हो, ताकि बच्चे जो भी पढ़ें लिखें सीखें वो उनकी ज़िंदगी के साथ न्याय करने वाला हो। व्यावसायिक शिक्षा भी होनी चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो में आपने जाना समझा कि मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं, उनकी बुद्धिलब्धि का जो विस्तार है, जो प्रसार है, वो किसके किसके बीच में होता है और उनको कैसे शिक्षा दी जानी चाहिए। आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.